तो चलिए बनाते हैं एक कच्चे आलू से बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी नया नाश्ता और इसे बनाना बहुत आसान है। आपको जब खाने का मन करे तो आप बना सकते हैं इसे। तो चलिए इन्हें बनाना कैसे हैं देख लेते हैं। Recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे हम चार ठो ब्रेड का स्लाइस लिए हैं। इसे हम तोड़ लेते हैं छोटे टुकड़ों में और मिक्सर के जार में डाल करके इसे हम ग्राइंड कर लेंगे, यानी कि ब्रेड क्रम्स बना करके रख लेंगे। इसे हम बाद में यूज करेंगे। तो इस तरह से आपको तोड़ लेना है और ग्राइंडिंग जार में डाल देना है। तो चार ठो ब्रेड है तो एक ही साथ में आ जाएगा, तो हम इसे पीस लेते हैं। तो ब्रेड क्रम्स बन के तैयार हैं। तो यहाँ पे हम एक बड़े साइज के आलू लिए हैं, आलू को छील लिए हैं, धो लिए हैं और ग्रेटर से इसे हम ग्रेट कर लिए हैं। तो ग्रेटर बहुत सारे तरह के आते हैं, जिसमें मोटे छेद वाले ग्रेटर हो उसी से आपको आलू को ग्रेट करना है। तो यहाँ पे हम एक प्याज लिए हैं, वो भी थोड़े से बड़े साइज के थे, तो उन्हें पतले स्लाइस में हम कट कर लिए हैं प्याज को और इनमें ऐड कर दिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच लहसुन कद्दूकस किया हुआ, एक चम्मच अदरक वो भी हम कद्दूकस कर लिए हैं। साथ में डाल देते हैं तीखा और चटपटा के लिए दो से तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल देंगे। अब हम इन सभी में थोड़ा सा मसाला डाल रहे हैं। तो आधा छोटा चम्मच है भुना हुआ जीरा का पाउडर, आधा छोटा चम्मच है गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच धनिया का पाउडर लिए हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। और अब हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स, यानी कि लाल मिर्च कुटा हुआ। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और चटपटा भी लगता है। तो इन्हें हम डाल दिए हैं। अब इन सभी को एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। देखते हैं प्याज और आलू में से पानी कितना निकलता है, उसके हिसाब से हम इसमें ब्रेड क्रम्स डालेंगे। तो हम चार ठो ब्रेड का ब्रेड क्रम्स बना करके रखे हैं, वो सभी आ जाएगा। फिर भी आप एक बार देख लीजिएगा अच्छे से। तो इन सभी को हम अच्छे से मिला दिए हैं, ये मिल चुके हैं मसाला सबके साथ में आलू और प्याज। देख सकते हैं बहुत ही आसान सा नाश्ता का recipe है। और बारिश के मौसम में ये नाश्ता अगर इवनिंग में मिल जाए चाय के साथ में खाने के लिए तो फिर और कुछ भी नहीं चाहिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आलू प्याज सब मसालों के साथ में अच्छे से मिल चुके हैं। तब हम इनमें ब्रेड क्रम्स डाल देते हैं। तो एक ही साथ में हम पूरा ब्रेड क्रम्स नहीं डाले हैं, आधा ही डाले हैं। इन्हें पहले एक बार अच्छे से मिला लेते हैं, फिर बाकी का बचा हुआ जो है उसे भी हम डाल देंगे। तो ये सब अच्छे से मिल चुके हैं और बहुत सारा मॉइस्चर रिलीज किया है आलू और प्याज ने। तो इसमें जो ब्रेड क्रम्स बचा हुआ है उसे भी डाल देते हैं। तो इसमें आपको पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। आलू प्याज में से जो मॉइस्चर रिलीज हुआ है उसी से ये अच्छे से मिल जाएंगे। और पकौड़ा के जैसे हम डो जो लगाते हैं, मिश्रण तैयार करते हैं, उस तरह का मिश्रण ये तैयार हो जाएंगे। तो देख सकते हैं ब्रेड क्रम्स आलू प्याज में बहुत ही अच्छे से मिल चुके हैं।
तो अब हम इनमें डाल देते हैं दो चम्मच के करीब चावल का आटा। चावल का आटा डालने से पकौड़ा जो बनाएंगे वो क्रिस्पी बनेगा और बाइंडिंग के लिए भी अच्छा रहता है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो पूरी तरह से ऑप्शनल है, बिना चावल आटा से भी बना सकते हैं, लेकिन ये ऊपर से थोड़ा सा क्रिस्पी रहेगा और अंदर से थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा। खाने में टेस्ट का कोई फ़र्क नहीं आएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मिला लिए हम अच्छे से, ये सब मिल चुके हैं, देख सकते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए मिश्रण पूरे तरह से तैयार है। तो इसे हम साइड में रखते हैं। हाथ को एक बार अच्छे से धो लेंगे और फिर हाथ में आप थोड़ा सा तेल लगाइएगा और इस तरह से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे एक ठो नींबू के जैसे, और इसे हम गोल कर लेंगे हाथ से। इस तरह से आप चिकना कर लीजिएगा। फिर आप इसे दबाते हुए टिक्की का शेप के जैसे बना लीजिएगा और साइड सब जो आपको लगे टेढ़ा बेका तो उसे आप सीधा कर लीजिएगा, चिकना कर लीजिएगा। तो इस तरह से आपको कर लेना है। तो एक ठो नाश्ता जो है वो बन करके तैयार हो चुके हैं और देखें ना आप कितना आसानी है। तो इस तरह से बना लीजिएगा, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो सेम तरह से हम पूरा नाश्ता बना करके तैयार कर लेते हैं। फिर हम इसे सेकेंगे। तो इसी तरह से आपको सभी नाश्ता को बना लेना है। एक ठो नाश्ता हम आपको और बना करके दिखा दे रहे हैं। सेम प्रोसेस रहेगा, बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो इसे भी हम गोल किए हैं, फिर चपटा किए हैं और साइड सब जो थोड़ा सा लग रहा था जो सेट नहीं है तो उसे आप अच्छे से चिकना करके सेट कर लीजिएगा। तो एक साथ में हम छः से सात बना करके तैयार कर लिए हैं और जो बचा हुआ है जब तक ये सेकेगा तब तक दूसरा हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो इसे तलने के लिए हम पैन को गरम कर लिए हैं। पैन में डाले हैं तीन से चार बड़े चम्मच तेल। तेल भी गर्म हो चुके हैं अच्छे से। तो इन्हें हम नाश्ता को इसमें डाल देते हैं और नाश्ता को फ्राई करने के लिए आपको तीन से चार मिनट का टाइम देना होगा। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं। गैस का फ्लेम आप यहाँ पे मीडियम टू हाई रखिएगा। पूरे हाई रहेगा तो ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से अच्छे से सेक नहीं पाएंगे ये नाश्ता। आलू है तो सेकना अच्छे से बहुत ज़रूरी है। तो गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखिएगा। जब एक तरफ से ये सेक जाएंगे तो इसका साइड हम चेंज कर देंगे और साइड चेंज करने के बाद में भी हम इसे अच्छे से सेक लेंगे क्रिस्पी होने तक। तो ये थोड़ा सा लग रहा है कलर इसका चेंज हो गया है, इसका साइड हम चेंज कर देते हैं और इसे सेकते हुए हमें अभी दो मिनट ही हुए हैं। तो इसका साइड चेंज कर देंगे। साइड चेंज करने के बाद में भी हम और इसे दो से तीन मिनट तक सेक लेंगे अच्छे से क्रिस्पी करके। तो नाश्ता को हम दो से तीन मिनट तक और सेक लिए हैं साइड चेंज करते हुए। तो नाश्ता अच्छे से सेक चुके हैं, देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा कलर आया है। तो इसी तरह से हम बाकी का बचा हुआ नाश्ता भी सेक करके तैयार कर लेंगे और ज़्यादा टाइम नहीं लगता, चार से पाँच मिनट में एक बैच ये तल के तैयार हो जाते हैं। तो इन्हें हम अब निकाल लेते हैं। तो ये recipe आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा और recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ में और टेस्टी recipe के साथ में।